प्लीज सब्सक्राइब और प्रेस्ट प्रेस्ट बेल आइकन तो गेट नोटिफाइड वेनेवर वी अप्लोड अन्यू वीडियो क्याबिनेट ने साथ जगों पर नए आई आएम के लिए बजट को मंजूरी दे दी बिहार के पश्चमी चंपारण में वालमी की टाइगर रिजर्व क्षेत्र में पशू चराने गए एक आदमी पर बाग ने हमला कर दिया जिससे उसकी मौत हो गई यूपी के मतुरा में एक साधू का शव पेड़ से लटका मिला जिस पर पुलिस ने आत्महत्या की आशंका जताई खबर है कि जल्द शुरू होने वाले टीवी रियालिटी शो बिग बॉस में क्रिकटर श्रिशांद भी हिस्सा ले सकते हैं उत्तर कोरिया के राष्टपती किम जॉंग उन से मुलाकात के बाद दक्षन कोरिया के एक प्रतिनिदिमंडल ने बताया कि दोनों देशों के बीच इसी महीने 18 सितंबर को प्योंग्यांग में एक शिकर संबेलन होगा यानि दोनों देशों के राष्टपती इस साल तीसरी बार आपस में मुलाकात करेंगे यूपी के लबाद में एक मंदर के पास कुछ पुलिस वाले चानबीन करने लगे पुलिस ने दोनों के शव को बरामत कर उन्हें पोस्ट मॉटम के लिए अस्पताल भेश दिया पुलिस ने शुरुआती जाच में इसे प्रेम प्रसंग का मामला बताया साथी मौकिस हत्या में शामिल दो हत्यार भी बरामत करने का दवा किया लड के ने शायद लड़की को दोड़ाया भी है हो सकता है मामला प्रिम संका भी हो लड़के की अभी तक शिनाक्त नहीं हुए लेकिन शिनाक्त बहुत जल्दी हो जाएगी चन्डिगड में मीडिया को एक वीडियो दिखा कर नवजोद सिंग सिध्धू ने गुरुगरंद साहब बेद्बी मामले में अगाली दल पर तीखा अमला बोला दावा किया गया कि ये वीडियो रंजीत सिंग आयोक की जांच में सामने आये जिसके आधार पर सिध्धू ने प्रकाश सिंग बादल को गटगरे में खड़ा कर दिया सिध्धू ने दावा किया कि दो साल पहले के गुरुगरंद साहब बेद्बी मामले में लोग शांती से प्रदर्शन कर रहे थे लेकिन पुलिस ने अचानक कारवाई शुरू कर दी थी विडियो के आधार पर सिध्धू ने दलील दी कि पुलिस ने धरना दे रहे लोगों को जबरदस्ती हटाने की कोशिश की थी जिसके बाद हंगामा शुरू हुआ और फिर पुलिस ने फारिंग की सिद्धू ने अकाली दल और प्रकाश सिंग बादल को जांच आयोग की रिपोर्ट पर खुली बहस की भी चुनौती दी जाकन की गिरडी में एक दाले के पास 33 आईटी बरामत किये गए जिसके बाद जवानों ने फॉरण इसकी सूचना बं निरोधक दस्ते को दी जिन्होंने मौके पर पहुँचकर आईटी नश्ट कर दिये बताया गया कि नकसलियों ने दो किलोमीटर की परीधी में 33 आईटी लगाई थी लेंड माइन्स की बरामतगी के बाद CRPF और गिरडी पुलिस ने सरच अबिहां तेज कर दिया खानकीस बीच किसी भी नकसलियों की गिरफतारी नहीं हो पाई पुलिस इसे बड़ी सफलता की तोर पर देख रही है पुलिस मान रही है कि नकसलियों ने ये आईटी जवानों को नुकसान पहुँचाने के लिए लगाया था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से समलेंगिक्ता को गयर आपराधिक करार दिये जाने के बाद गायक और संगीतकार विशाल दादलानी ने अपने च्विटर अकाउंट से एक वीडियो संदेश जारी किया विशाल दादलानी समेत हिंदी फिल्म उद्योग से जुड़े कई बड़े चेहरों ने इस वैसले का स्वागत किया जिसके लिए उन्होंने एक वीडियो का साहरा लिया जिसके जरीए विशाल दादलानी ने समलेंगिक्ता को अपराद नहीं मानने के लिए सुप्रीम कोट का शुक्रिया आदा किया इताना मानवता और समान अधिकारों की बड़ी जीत है देश को उसका ऑक्सिजन वापस मिल गया करन जोहर ने इस पोस्ट के साथ इंद्र धनुशी जंडे की तस्वीर भी शेयर की समलेंगिक्ता पर सुप्रीम कोट के फैसले पर खुशी जाहिर करने का सिलसला यहीं नहीं थमा बलकि इसके बाद अपनी फिल्मों के जरीए सामाजिक मुद्दों को उठाने वाले आमिर खान भी सामने आए जिन्होंने ट्विटर अकाउंट पर अपने टीवी कारिक्रम से जुड़ा एक वीडियो शेयर किया जिसमें उन्होंने समलेंगिक्ता के मुद्दे पर समलेंगिक समुदाय से तालोक रखने वाले कुछ लोगों से बात की थी ये वीडियो पोस्ट करते हुए आमिर ने लिखा कि धारा 377 को खत्म करने के फैसले के लिए हम सुप्रीम कोड का शुक्रिया आदा करते हैं ये समानता के अधिकार में विश्वास करने वाले लोगों के लिए एतिहासिक दिन है नया पालिका ने अपना परज निभा दिया अब हमारी बारी है जिसके बाद मुलाना अब्दूल रशीद दााउदी ने इन सभी के खिलाफ फत्वा जारी करते हुए इन लोगों को इसलाम से बाहर निकालने का एलान कर दिया मुलाना के फत्वा जारी करने की ख़वर मिलते ही बीज़पी ने पलटवार करने में देर नहीं लगाई और इस फत्वे को अशांती फैलाने की कोशिश बताया बीज़पी नेताओं ने दावा किया कि कश्मीरी लोग पूर्व पियम अटल बिहारी वाजफ़ाई का सम्मान करते हैं झाल करते हैं